Hello everyone, welcome back to my channel Decoding Geography. So ये हमारा चैप्टर वन है climatology का। इससे पहले जियोमॉर्फोलॉजी की सारी सीरीज़ हमने कवर कर ली है और उसका प्रॉपर एक प्लेलिस्ट है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपको शुरू से करना है तो आप जियोमॉर्फोलॉजी की सीरीज़ देख सकते हैं। So let's get started with our climatology chapter one. सबसे पहले ये पढ़ेंगे कि climatology होता क्या है। Climatology कुछ नहीं है, it's a field of study जिसमें हम अर्थ के climate सिस्टम को पढ़ते हैं। इसमें हम प्रेडिक्ट करते हैं कि जो हमारा अपकमिंग वेदर होगा वो कैसा रहेगा। इसमें हम जितना भी लॉन्ग टर्म climate patterns को भी स्टडी करते हैं। तो जो climatology है ये एक लैटिन वर्ड है जो दो वर्ड से बना है, क्लाइमा प्लस लोगो। क्लाइमा होता है अर्थ का atmosphere, climate, लो, लोगोज होता है किसी चीज़ की स्टडी। तो अगर हम इस चीज़ की स्टडी करते हैं तो उसे हम कहते हैं climatology. नेक्स्ट एक बहुत कंफ्यूज करने वाला शब्द होते हैं वेदर और climate. हम कहते हैं कि यहाँ का climate अच्छा है, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं यहाँ का वेदर अच्छा है। तो क्या चीज़ climate है और क्या चीज़ वेदर है? वेदर कुछ नहीं है बट एक शॉर्ट टर्म कंडीशन है एक atmosphere की। और climate क्या है, एक एवरेज रहता है कि जैसे अगर हम राजस्थान की बात करें तो नॉर्मल हमें क्या समझ आएगा कि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा गर्म होती हैं और सर्दियाँ बहुत ज़्यादा ठंडी होती हैं। तो उसका एक climate है कि गर्म ज़्यादातर हम उसको उसको तवज्जो देते हैं। जैसे अगर हम जम्मू कश्मीर की, शिमला उसकी बात करें, कश्मीर की बात करें, तो हमारे दिमाग में जो इमेज बनती है वो वहाँ का climate है कि वहाँ का climate कैसा रहता है। और वो ऐसे नहीं होता, रोज़ रोज़ चेंज नहीं होता। जो वेदर होता है स्टेटिक नहीं रहता है, चेंज होता रहता है time to time, time to time. But जो हमारा climate होता है वो एक एवरेज कंडीशन है जिसको हम जनरलाइज कर सकते हैं। बट रही बात वेदर की, वेदर को हम जनरलाइज नहीं कर सकते। जो स्टडी ऑफ वेदर होता है उसको मेट्रोलॉजी कहते हैं और जो स्टडी ऑफ climate होता है उसे हम climatology कहते हैं। वेदर बस शॉर्टेस्ट पीरियड के लिए होता है, आवर और डे के लिए। बट जो climate होता है वो seventy two seventy five years या फिर मोर देन इट, मतलब डेकेड्स में देखा जाता है, दस दस साल के दशक में। जो वेदर होता है वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है। रही बात climate की, वो इतना ज़्यादा फ्लक्चुएट नहीं करता है। जो वेदर होता है वो किसके लिए इम्पॉर्टेंट है? मेट्रोलॉजिस्ट के लिए, फार्मर्स के लिए, सेलर्स के लिए या फिर डिज़ास्टर मैनेजर्स के लिए। बट जो climate है वो जोग्राफर्स और प्लानर्स के लिए। वेदर क्यों उसके लिए ज़्यादा है? क्योंकि वेदर जो है वो मेट्रोलॉजिस्ट है, जैसे वो देखते रहेंगे कि आज का वेदर ये है, आज का तापमान इतना रहेगा, ऐसे सब देखते रहेंगे। जो सेलर्स हैं अगर उनको कहीं के लिए निकलना है, अगर कोई वाटर रूट करना है तो वो वहाँ का वेदर देख के चलेंगे कि कैसा कैसा रहेगा। बट climate जोग्राफर्स के लिए और प्लानर्स के लिए, जैसे हमने कॉप की समिट करी रिसेंटली, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि रिसेंट कॉप की समिट कहाँ हुई है।
तो जो हमने कॉप की समिट करी उसमें हमने देखा कि भाई हमारा जो एवरेज टेम्परेचर है ना अर्थ का, वो बढ़ता जा रहा है, उसको हमें मिटिगेट करना है, कार्बन एमिशन को कम करना है। तो वो क्या है, उनके लिए फ़ायदेमंद है, प्लानर्स के लिए और जोग्राफर्स के लिए। वो climate को डिटेक्ट करते हैं कि पहले क्या सिचुएशन थी और अब आने वाली सिचुएशन क्या रहेगी। तो यही है, प्रेसिपिटेशन डेज़ की देखी जाती है और उसमें हम एक रेंज बता देते हैं या फिर एवरेज बता देते हैं कि इतना रहेगा। चलिए नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ वर्ल्ड climate, मतलब वर्ल्ड में कैसे कैसे टाइप ऑफ climate रहते हैं। तो वर्ल्ड climate बहुत सारे में डिवाइड है, जैसे hot wet equatorial climate, savanna climate, tropical, desert, steppes, Mediterranean, warm temperate, eastern, British type of taiga, Laurentian और पोलर climate. चलो इसकी हम एक, एक क्रक्स समझते हैं, बाकी डिटेल एनालिसिस जब हम इसका अच्छे से climate पढ़ेंगे आगे नेक्स्ट सीरीज़ में तो देखेंगे। अभी मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ ताकि एक ओवरव्यू बना रहे। सबसे पहले वेट इक्वेटोरियल, इक्वेटोरियल, तो ये मैंने clear I S dot com से फ़ोटो लिया है, बहुत अच्छी फ़ोटो थी। तो सबसे पहले इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे कि 50 डिग्री नॉर्थ और, अ, 100 डिग्री साउथ इक्वेटर से है। इसमें जो है ट्रेड विंड एब्सेंट रहती हैं, थोड़ा सा हॉट डैम्प इन्वायरमेंट रहता है। There are some cool places like Cameroon islands और हाई एल्टीट्यूड, जैसे कि यूकेडर, इक्वेडोर वाले में Colombia, Brazil, Peru, Nigeria, Liberia, इन सब एरियाज़ में देखा जाता है। climate में यूनिफॉर्मिटी दिखती है थ्रू आउट द ईयर. जो एवरेज टेम्परेचर रहता है वो 24 डिग्री से 27 डिग्री रहता है। अगर आपके पेपर में ऐसे भी पूछा जाए कि एक एरिया है जिसका जो टेम्परेचर है वो 24 डिग्री से 27 डिग्री रहा करता है, उसका जो प्रेसिपिटेशन है वो 6 इंचेस से लेकर 10 इंचेस रहा करती है, तो फिर आपको क्या करना है, वो तो आपको फट समझ जाना है कि वेट इक्वेटोरियल की बात हुई है, ये जो इस वाले एरिया में आता है, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको अपने नोट्स में लिख लीजिएगा। It is defining attributes in two fold rainfall around the equinox, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा इसकी वेजिटेशन कैसी रहती है, जैसे लग्जूरियन टाइप का करता है ये, और जो इसके जो रेन फॉरेस्ट होते हैं उसको हम कहते हैं सिल्वास, जो बहुत ज़्यादा एवरग्रीन ट्रीज़ होती हैं, ट्रॉपिकल हार्डवुड्स जैसे mahogany, ebony, green heart, cabinet wood और डाईवुड्स भी। वेजिटेशन सिंगल स्पीशीज़ बहुत कम पाई जाती हैं, ट्रीज़ ऑफ सिंगल स्पीशीज़, ठीक है। तो between equatorial woods and trade winds में होती है, रेस्ट्रिक्टेड है ट्रॉपिक से, मतलब या तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉर्न में ही रेस्ट्रिक्टेड रहेगी। ज़्यादातर ये सूडान वाले एरिया में देखी जाती है, वेयर एवर ड्राई, जहाँ पे ड्राई और वेट क्लाइमेट्स होते हैं। वो बहुत ज़्यादा अफ्रीका का एरिया कवर करती है, थोड़ा ऑस्ट्रेलिया का और साउथ अमेरिका का। देखो ये ऑस्ट्रेलिया वाला एरिया कवर कर रखा है यहाँ पे, ये वाला एरिया और थोड़ा सा ये वाला एरिया, ब्राज़ीलियन हाईलैंड, ये, ये वाला।
कुछ climate फीचर थोड़े से ड्राई सीजन है। The region rainfall is concentrated throughout the summer के टाइम में थोड़ी सी रेनफॉल देखी जाती है। Much vegetation dies during the lengthy dry season and waterways dry up causing animal to, यहाँ से एनिमल माइग्रेशन भी देखी जाती है। इसका टेम्परेचर वही 20 टू 30 डिग्री सेल्सियस, एवरेज रहता है 18 डिग्री। ग्रेटेस्ट टेम्परेचर में वैरायटी देखी जाती है अप्रैल में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और सदर्न हेमिस्फीयर में अक्टूबर के time. Temperature dip below 10 degree centigrades in hot season और due to rapid, due to rapid radiation loss of night cause by clear skies देखी जाती हैं। तो इसका वेजिटेशन क्या रहेगा? Tall grass, little trees, pack land और बुश वेल्ड, बुशेस टाइप का स्ट्रक्चर इसमें देखा जाता है। Along the river bank tree covers the maximum towards the equator. जब बारिश अच्छी रहेगी तो जो ट्री का कवर होगा वो इक्वेटर में टुवर्ड्स द इक्वेटर रहेगा और डिक्लाइन करेगा डेंसिटी में और हाइट में। वही ट्रीज डेसिडियस रहेंगी, ड्राई मंथ्स, ट्रांसपिटेशन लॉस मतलब, और ये देखा जाएगा। एलिफेंट ग्रास इसका एक बेसिक फीचर है, जो हाईएस्ट टाइप ऑफ ग्रास, 15 फीट की जो ग्रास होती है, और बस यही है इसका। और थोड़े से होगी तो प्रिकी शब्द होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है ट्रॉपिकल मानसून climate. इसका जो कॉन्फ़िगरेशन रहता है ये 5 से ती-, 30 डिग्री लैटिट्यूड्स में पाया जाता है। Thailand, India, Laos, Vietnam, Cambodia, ये देखो ना, ये हमारा India, ये वाले एरियाज में देखा जाता है, ठीक है। Inter tropical I T C Z, इसके बारे में हम अच्छे से डिटेल में अगली वीडियोस में पढ़ेंगे। ये देखा जाता है। और seasonal reversal, summer winter rainy season 3 prominent होते हैं, इसका climate 3 में होता है। नेक्स्ट सीजनल विंड रिवर्सल देखा जाता है ड्यूरिंग द समर। जब समर्स आती है तो जो बिल्कुल सन होता है वो प्रॉपर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर होता है, जो कौन सा जोन बनाता है, लो प्रेशर जोन बनाता है सेंट्रल एशिया में। इन द सदर्न हेमिस्फीयर, जब सदर्न हेमिस्फीयर में विंटर कंडीशन प्रिवेल होती है और कौन सा प्रेशर बनाती है, जब समर्स आएंगी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे होगा और लो प्रेशर वाली बनेगा। जब विंटर्स होंगी तो किस पे बनेगा, हाई प्रेशर जोन बनाएगा। रिवर्सल देखा जाता है विंड का विंटर्स के टाइम। अगला है डेजर्ट climate. डेजर्ट तो नाम से ही पता चल रहा है कैसा सा होगा, सूखा सूखा रहेगा, 15 से 30 डिग्री लैटिट्यूड में पाया जाएगा। कौन कौन से डेजर्ट्स हैं, सहारा, गोबी डेजर्ट्स, तो अमेरिका में हॉट डेजर्ट्स हैं, ये सब देखा जाएगा इसमें। ये वाला डेजर्ट एरिया, ये वाला डेजर्ट एरिया और ये वाला डेजर्ट एरिया, इसी एरिया में ज़्यादा डेजर्ट्स पाए जाते हैं क्योंकि ये पंद्रह, fifteen to thirty degree north belt में आता है लैटिट्यूड्स में।
Fifteen degree north, thirty degree south latitudes में आता है। नेक्स्ट, इसमें climate कैसा ही रहेगा, जो भी एनुअल प्रेसिपिटेशन होगी वो 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा जा ही नहीं सकती और हॉट डेजर्ट रहेंगे। Because these desert are surrounded from the shore और surrounded by the high mountains, they are shut down from the moisture laden. क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हाई माउंटेन्स क्या है कि उससे थोड़ा सा दूर है सी से, तो जो मॉइस्चर होता है ना वो इतनी आसानी से नहीं पहुंच पाता। और इसकी वेजिटेशन आपको पता ही है, अगर आप वेजिटेशन सोचो तो आप राजस्थान को इमेजिन कर सकते हो। तो राजस्थान की वेजिटेशन कैसी रहती है, ग्रासेस, श्रब्स, मतलब कुछ कांटे कांटेदार weeds, dry drought resistant shrub मिलेंगे कि cluster of date palms can be found in few places with the plenty of ground water. Obviously these area support a unique species of vegetation, मतलब जो ऐसी स्पीशीज़ मिलेंगे जो बिल्कुल एरिडिटी, सूखे वाले एरिया में भी रह सकती हैं। पॉइंट है हमारा steppe type of climate. Steppes पता है कहाँ पाए जाते हैं, ये कॉन्टिनेंटल इंटीरियर है। कहाँ पाए जाएंगे ज़्यादातर टेम्परेट लैटिट्यूड्स में, वेस्टर्ली विंड्स इन्फ्लुएंस करेंगी। ये एक वास्ट ग्रासलैंड का पार्ट है। जो ट्रीज़ हैं वो थोड़ी सी डिवॉइड रहती हैं इसमें, जैसे prairies North America, pustas Hungary, pampas Argentina and Uruguay वाला एरिया, वेल्स साउथ अफ्रीका। ये यूपी पीसीएस में, पीसीएस के प्री में स्पेशली पूछे गए थे मैच द फॉलोइंग में, तो ध्यान रखना इन सब का नाम आपको पता होना चाहिए कौन सी चीज़ कहाँ मिलती है। चलिए, इस तरीके का होता है हमारा steppes type of climate. Vegetation कैसे रहेगा, थोड़ी जो ग्लास ग्रास होगी ना वो लीन होगी, थिन होगी और स्कैटर्ड फैली फैली सी होगी। और सीजनल फ्लक्चुएशंस टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन में काफ़ी देखा जाएगा। कॉनिफेरस कैन बी फाउंड, मतलब कॉनिफेरस ऐसे तरीके के, मतलब क्रिसमस ट्री टाइप कॉनिफेरस इस तरीके के देखे जाएंगे कोन्स वाले। Trees are place around cropland, protect from the severe winds. ठीक है, इस टाइप का होगा। ये कहाँ देखा जाएगा बेसिकली, जैसे एक ये नाम बहुत याद रखना है इसका, चेरोनजेम ग्रासेस ऑफ यूक्रेन, इस तरीके का होगा सवाना टाइप ऑफ climate. है हमारा मेडिटेरेनियन टाइप, इसको हम कहते हैं वेस्टर्न मार्जिन climate. ये सेंट्रल चिली वाले एरिया में होगा। कैलिफोर्निया सैन फ्रांसिस्को के पास पड़ेगा ये, और इसका जो टेम्परेचर रहेगा वो thirty degree forty degree north south पाया जाएगा इक्वेटर वाला। और the climate found relatively few region of planet and it's nearly entirely restrict to the western borders of continental landmass. The basic cause of this climate shift is, अच्छे से हम इसको पढ़ेंगे, ये भी इस तरीके में पाया जाएगा। ये जो बेल्ट्स वाला एरिया है, आई टी सी जेड है, ये हम आगे डिटेल वीडियोस में पढ़ा करेंगे।
अगला है ब्रिटिश टाइप ऑफ climate. इसका डिस्ट्रीब्यूशन है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो क्लाइमेटिक बेल्ट है वो स्ट्रेच होती है ब्रिटेन से नॉर्थ वेस्ट यूरोप और north and western France, Belgium वाले एरिया में। सदर्न हेमिस्फीयर में ये न्यूजीलैंड नीचे वाले एरिया में, south and Tanzania, southern Chile और इन सब एरिया में देखी जाएगी ये ब्रिटिश टाइप ऑफ climate. का वेजिटेशन कैसा रहेगा? डेसिडियस टाइप के फॉरेस्ट पाए जाएंगे, oak, elm, ash, birch, beech, hornbeam इस टाइप की चीज़ें होंगी। Wetter area grows willows, alder and aspen, deciduous trees होंगी। बस इतना ही जानना। The coniferous which can endure high latitude, latitude height ज़्यादा, टेम्परेचर कम, सॉइल क्वालिटी इतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती, ये सब है। कॉनिफेरस टाइगा ऊपर वाला एरिया जो रशिया वाला एरिया हो गया, ये कमेंट में बताना ये कौन कौन से इसमें, अ, वर्ल्ड के कंट्रीज़ कवर हो रही हैं। जैसे तो कनाडा, कनाडा में स्कैंडिनेवियन वाली कंट्रीज़ होती हैं, ये हमारी नॉर्वे फिनलैंड वाली, और आर्टिक सर्कल के पास ज़्यादा देखे जाता है ये इस टाइप का climate. और साउथ में अगर देखा जाए थोड़ा सा सीवियर मर्ज इनटू टेम्परेट और स्टेप इस वाले में मर्ज हो जाता है। इसकी वेजिटेशन कैसी रहेगी? कोनिफेरस रहेंगे, अच्छा ऐसा होगा जो हार्श climate कंडीशंस को भी एडजस्ट कर सके, और ज़्यादातर पाइन, फिर स्प्रूस, लार्च इस तरीके के। और कहाँ ज़्यादा नॉर्थ अमेरिका और यूरेशिया वाली बेल्ट में देखी जाएगी। अब कह रहे हैं coniferous are huge commercial value due to following reason. Coniferous forest की क्यों अच्छी कमर्शियल वैल्यू रहती है? क्योंकि they occur in poor stands, pure stands and exist only in few spaces. They are height अच्छी है, सीधा और लंबा स्ट्रेट अपना ग्रो करते हैं, मॉडरेट डेंसिटी रहती है, हमेशा ज़्यादातर एवरग्रीन रहते हैं, कोई भी इनकी एनुअल रिप्लेसमेंट नहीं है न्यू लीव्स की। Evergreen generally benefit from low yearly. Coniferous conical shape है, सब आर्टिकल रीजन में भी रहते हैं, मतलब सही चलते हैं। और स्नो बिल्डअप इस तरीके से बने होते हैं कि अगर स्नो आई तो ऐसे ऐसे जा सकते हैं, स्नोली बिल्डअप होते हैं। Evergreen forest don't have falling leaves, they have limited humus development, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेदरी नीडल्स टाइप का स्ट्रक्चर होता है और ज़्यादातर फाइ-, फाइंड होते हैं ये हाई एल्टीट्यूड एरिया में, जहाँ टेम्परेचर थोड़ा कम रहता है, ठंडा वाला एरिया होता है, जैसे कि हिमालय और ऊपर कनाडा वाला, रशिया वाला रीजन। लॉरेशियन टाइप का ये सिर्फ दो रीजन में, दो रीजन में पाया जाता है, ओनली इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। ये देखो न्यूयॉर्क और ये वर्किंग रशिया वाला एरिया। इसमें क्या होता है, नॉर्थ अमेरिका में इधर इधर पाया जाएगा, एशियाटिक में थोड़ा बहुत ईस्टर्न कोस्टलैंड एशिया में देखा जाएगा, north China, Siberia, Manchuria, Korea और नॉर्दर्न जापान वाला एरिया। ये little amount of continental land mass रहता है। They only possible region are in eastern Patagonia वाला एरिया में। और टेन इंचेस प्रेसिपिटेशन फॉल होती है annually due to rain shadow, क्योंकि ये रेन शेडो एरिया है।
अब मुझे कमेंट सेक्शन में रेन शेडो एरिया क्या होता है ज़रूर बताना। नेक्स्ट है इसकी वेजिटेशन कैसी रहेगी। प्री डोमिनेंट वेजिटेशन, climate थोड़ा कूल रहेगा और high rainfall, mild summer, damp air fogs और south of this latitude deciduous forest. South का जो लैटिट्यूड पड़ता है वहाँ पे हमें ज़्यादा डेसिडियस फॉरेस्ट दिखे जाते हैं। तो नेक्स्ट है हमारा पोलर, नाम से पता चल रहा है पोलर climate कैसा रहेगा, टुंड्रा और आइस कैप्स वाला। तो जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर होंगे वो आर्टिक सर्कल वाले एरिया में पाया जाएगा। आइस कैप थोड़ी ग्रीनलैंड हाईलैंड्स में। The low land which are ice free for few months, this comprises Arctic sea board, Eurasia. और सदर्न में कहाँ देखा जाएगा, लार्जेस्ट सिंगल कैप देखी जाएगी अंटार्कटिका, थोड़ा नीचे अनहैबिटेड। अब एक अंटार्कटिका में एक चीज़ फेमस है, हमारा जो रिसर्च सेंटर है उसका नाम भी कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे अभी। इसका कैसा रहेगा टेम्परेचर, बिल्कुल जैसे पता ही है थोड़ा सा फ्रीजिंग टाइप का रहता है कुछ फोर मंथ्स, इंटीरियर थोड़ा सा रहेगा much colder, winters are very long very severe और summers are cool and brief. Natural vegetation कैसे रहेगा, टुंड्रा, फ्यू प्लांट्स ही सर्वाइव कर पाएंगे। The greatest inhibitant factor is lack of heat energy, मतलब हीट कम पाई जाती है, एनर्जी थोड़ी सी कम होती है। जो ग्रोइंग सीज़न है वो थोड़ा लेस है और there is no trees in tundra. तो कौन सा वेजिटेशन है, जैसे मोजेस हो गए, लाइकन्स हो गए, सेडिजेस, ये थोड़ा पाया जाता है और ये सब है इसमें। बाकी इसका हम सबका डिटेल एनालिसिस अच्छे से क्या वेजिटेशन है, क्या प्रेसिपिटेशन रहेगी, ये हम अपने एक अपकमिंग लेक्चर्स में है। ये तो मैंने आपको सिर्फ एक ओवरव्यू देने के लिए बताया। सो, अगर मेरी वीडियो आपने यहाँ तक देखी और आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है तो कमेंट सेक्शन में लिखो। और आप मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो जिसमें हम लेटेस्ट अपडेट्स डालते हैं, तो आपको इस चैनल की पीडीएफ वहाँ मिल जाएगी। Thank you everyone.